Academy. दोस्तों मैं आज आपके लिए एक Preposition जो कि मैंने आपको इसका पहला जो इसका रूल होते हैं वो मैंने समझा दिए और जिन्होंने पहले चैप्टर इसका नहीं देखा हो तो वो वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहाँ से आप एक बार जो Preposition के जो भी रूल्स होते हैं, जो इंपॉर्टेंट रूल्स हैं वो वहाँ से आप देख लीजिए, उसके बाद ही इस प्रैक्टिस सेट को आप लगाइए। और इसके अंदर बहुत सारे अलग-अलग, जो वन जो Preposition हैं, जो Fixed preposition है वो आपको देखने को मिलेंगे और इन पे थोड़ा बहुत मैं अपना माइंड लगा करके आपको याद करा। मैंने पहले आपको एक सिंटैक्स का जो टॉपिक करवाया था सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में, बहुत सारे बच्चों ने एक क्वेश्चन पूछा था कि सर इसका जो जवाब है वो बिल्कुल जो आपने डी वाला बताया है ये समझ में नहीं आया, यानी इसमें पूछ रहे थे, बहुत कमेंट आया था कि सर हैज ब्रॉट क्यों नहीं आया। देखो समझाता हूँ यार, ये एक बात सोचो, ये क्या लिख रहा है, ये एक पैसिव है ना, आप लोग जानते हैं क्योंकि बाई और यहाँ पर सब्जेक्ट आ रहा है ऑब्जेक्ट की तरह, तो ये क्या है पैसिव। अब यार एक बात सोचो कि प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव क्या होता है, बताओ प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव क्या होता है, हैज, हैव और प्लस में बीन आता है, यस और नो। भाई प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव में क्या होता है कि बीन जरूर आता है, बात समझ में आ रहा है। अब एक बात बताइए, अगर यहाँ पर आप हैज ब्रॉट लगा देंगे तो ये देखो हैज ब्रॉट और आपने लगा दिया, तो बताओ हैज ब्रॉट तो किसी का पैसिव होता ही नहीं है, क्योंकि हैज ब्रॉट नहीं होता वो, वो हैज बीन ब्रॉट होता है, राइट ना। अगर देखो यहाँ पर अगर बीन होता तो ये बिल्कुल सही था कि ये सी वाला सही हो जाता, लेकिन यहाँ पर बीन नहीं दे रखा है, इसका मतलब है कि वो प्रेजेंट परफेक्ट का नहीं हो सकता, वो किसका हो सकता है, वो पास्ट, राइट ना, पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव है। तो पास्ट इंडेफिनिट के पैसिव में क्या होता था कि जब सेकंड फॉर्म आती है तो उसको आप क्या करते थे, उसको आप वॉज वर और थर्ड फॉर्म में चेंज करते थे, राइट और रॉन्ग। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर ये देखो द न्यूज एक सिंगुलर है, इसलिए मैंने यहाँ पर क्या कर दिया वॉज ब्रॉट। इसका उल्टा करके देख लो, क्योंकि वॉज ब्रॉट का जो एक्टिव होगा वो सेकंड फॉर्म वाला होगा, यानी पास्ट इंडेफिनिट, राइट ना। तो यहाँ पर दोस्तों ये सी वाला बिल्कुल नहीं आ सकता, क्योंकि यहाँ पर, आ, प्रेजेंट परफेक्ट का पैसे में बीन आता है, लेकिन यहाँ पर है नहीं, तो इसलिए वो पैसे परफेक्ट सही बनेगा नहीं, इसलिए यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। I hope ये आपका जो डाउट है वो क्लियर हो गया होगा। और जो भी Fixed preposition है उनको हम याद करेंगे। देखिए पहले क्वेश्चन है कि ही एक्टेड अकॉर्डिंग माई इंस्ट्रक्शन, यानी कि उसने मेरे इंस्ट्रक्शन जो भी मैंने दिए थे उसके अकॉर्डिंग उसने काम किया। तो आप सबको पता होगा कि अकॉर्डिंग टू आता है। इसको क्या करना है, देखो Fixed preposition को याद करने का एक तरीका होता है कि आप जो भी फिक्स है ना उसे बार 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 आठ दस बार बोल दीजिए। जब आठ दस बार आप बोलेंगे तो वो कम से कम आपके माइंड में याद रहता ही है, नॉर्मली वो फिट हो जाता है कि अकॉर्डिंग के बाद टू आता है। और ये तो खैर नॉर्मल है, इसलिए इसकी जरूरत नहीं है बताने की। तो ये हो जाएगा टू। इसके बाद है कि आई इंस, I insisted having my say. अब देखिए यहाँ पर इंसिस्टेड का मतलब होता है जोर डालना, किसी के ऊपर दबाव डालना। तो आई इंसिस्टेड, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ऑन, यानी किसी के ऊपर दबाव डालेंगे, इंसिस्ट ऑन, यस ना, ये आप याद रखना, इंसिस्ट ऑन। तो यहाँ पर आ जाएगा ऑन। आगे है कि his friend disagreed him on his on this point. तो ये तो सबको पता होगा कि एग्री हो चाहे डिसअग्री हो, दोनों में जो आता है वो आता है विद। तो डिसअग्री या फिर अग्री में क्या आएगा, विद आएगा। तो यहाँ पर हम लगा सकते हैं विद। इसके बाद है कि ही इज एडिक्टेड गैम्बलिंग। अब देखो ये भी बहुत नॉर्मल है कि हम सबको पता होगा एडिक्टेड के बाद क्या आता है, टू। देखो एडिक्टेड का मतलब होता है कि किसी को लत लग जाना, राइट ना, चाहे वो शराब की हो, चाहे वो जुआ खेलने की हो, तो वो होता है। और एडिक्शन इसका नाउन है, एडिक्शन का मतलब होता है लत। और यहाँ पर एक के, तो आप याद रखना कि एडिक्टेड के बाद क्या आएगा, टू आएगा। क्या आएगा, टू। क्योंकि देखो आप अपने आप से तो कहेंगे नहीं कि मुझे लत लग जाएगी, आप दूसरे से कहोगे कि आपको है ना, तेरे को लत लग जाएगी, तुझे लत लग जाएगी, तो तुझे मतलब हो जाएगा टू। ये आप याद रखें कि एडिक्टेड के बाद क्या आएगा, टू आएगा। चलिए अब हम आगे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। ये है कि I congratulated him, I congratulated him. तो यहाँ पर आप सबको पता होगा कि यदि आप किसी को बधाई देते हैं, यानी कि कॉन्ग्रेचुलेट किसी की शादी पर, भाई कोई अगर सफल हुआ है, राइट ना, कोई अगर सफल हो गया है, किसी की सरकारी नौकरी लगे या फिर उनकी शादी है या फिर कोई भी प्रोग्राम है, तो उस पर आप देते हैं, तो पर का मतलब हो जाएगा ऑन, शादी पर, राइट ना। शाहजहां वॉज फाउंड है ना आर्किटेक्चर, यानी शाहजहां जो था वो बहुत आर्किटेक्चर का शौकीन था, तो ये हो जाएगा फॉन्ड ऑफ। ये आप याद रखो कि इसके बाद आने वाला Preposition ऑफ होता है, यानी फॉन्ड ऑफ। फॉन्ड ऑफ का मतलब क्या होता है, शौकीन। Fond of, fond of, fond of, दो चार बार बोलोगे तो हल्का सा आपके माइंड में बैठ जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। We should rely our own efforts, यानी हमको अपने एफर्ट्स पर क्या करना चाहिए, भरोसा करना चाहिए। तो ये आपको बताना है कि इसमें क्या हो सकता है। देखो वी शुड रिलाई, तो ये याद रखना है कि हम अपने एफर्ट्स पर ये भरोसा रखते हैं, तो पर के लिए क्या आ जाएगा, ऑन, राइट ना। रिलाई का मतलब होता है कि यकीन रखना, विश्वास रखना। तो किसी चीज पर आप भरोसा रखेंगे ना, तो आप ऐसे रखा करो कि हम किसी चीज पर, ना कि से, तो पर के लिए आ जाएगा ऑन। आगे देखो, man is entirely different other animals, यानी मैन जो होता है वो और एनिमल से बिल्कुल डिफरेंट होता है। तो यहां पर सोचो क्या आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा फ्रॉम, यानी कि डिफरेंट फ्रॉम। ये तो नॉर्मल है, डिफरेंट फ्रॉम, आप किसी से अलग हो जाएंगे, किसी पर अलग नहीं, तो पर के लिए ऑन आ नहीं सकता, किसी के साथ अलग, ये तो खैर मैटर नहीं करता। और टू नहीं, यानी कि ज्यादा अच्छा जो लग रहा है वो फ्रॉम लग रहा है, तो वो हो जाएगा डिफरेंट फ्रॉम। आगे देखो, वी आर अकाउंटेबल गॉड. अब देखो इसका अकाउंटेबल का मतलब होता है जिम्मेदार होना, यानी हम भगवान के प्रति अकाउंटेबल है, जिम्मेदार है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अकाउंटेबल। तो यहाँ पर क्या रहा है, अकाउंटेबल, अकाउंटेबल, दो तीन बार पढ़ो तो याद हो जाएगा। यानी अकाउंटेबल के बाद आता है टू, अकाउंटेबल टू। किसमें क्या है कि ये कर रहा है, he is lacking common sense and high thinking which only bright students possess. तो यहाँ पर बताना है कि लैक के बाद क्या आता है, तो ये सबको पता हुआ कि लैक के बाद आता है इन, यानी किसी चीज में कमी होना, तो वो हो जाएगा लैक इन। क्या हो जाएगा, लैक इन। और देखो यदि मैं थोड़ा सा इसे लिख दूं तो देखना मुझे लगता है कि आपको याद हो ही जाएगा, और इनको मैं इधर लिख देता हूँ, तो ये ऐसा नहीं लग रहा है कि एक तरह से लखन लिख रहा है, थोड़ा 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 सा इमेजिनेशन करो, ल ख न, राइट ना। तो आप याद रखने ना कि लखन मतलब इन, तो ये हो जाएगा लैकिंग के साथ इन, ये परमानेंटली एक तो पक्का याद हो ही जाएगा। आगे देखो, child marriage is a great hindrance his further studies, यानी जो चाइल्ड मैरिज होती है वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करती है, राइट ना, फॉर फर्दर स्टडीज, पढ़ाई के मैटर में। तो अब बताओ यहाँ पर क्या आ सकता है, सोच के जवाब देना, क्या आएगा, लगाओ दिमाग। तो चाइल्ड मैरिज क्या होता है कि एक you know यहाँ पर आ जाएगा टू, यानी कि चाइल्ड मैरिज होती है वो ये हो जाएगा हिंड्रेंस टू, बार बार बोल लो तो ये याद हो जाएगा, हिंड्रेंस टू आएगा। आगे देखिए, he is capable doing work twelve hours at a stretch. At a stretch का मतलब होता है लगातार एक ही, राइट ना, एक ही दिशा में आप लगातार बारह घंटे तक वो काम करने में कैपेबल है। तो बताओ यहाँ पर क्या आ जाएगा, थोड़ा माइंड यूज करो, कैपेबल, तो याद रखना वो होता है कैपेबल ऑफ आता है, क्या आता है, कैपेबल ऑफ, किसी चीज में कैपेबल ऑफ। आगे, his infatuation the girl made him lazy and idle. तो देखो इन्फैचुएशन का मतलब होता है कि लोभ लालच, तो यहाँ पर इन्फैचुएशन की बात की जा रही है, इसलिए यहाँ पर जो, जो Preposition जो सही बैठ रही है वो आ जाएगा विद, यानी कि his infatuation with the girls, लड़कियों के साथ उसका जो मोह है, made him lazy and idle, उसको क्या कर दिया है, लेजी और आइडल कर दिया है। तो किसी के साथ होगा ना, लड़कियों के साथ या फिर अपने दोस्तों के साथ होगा, मतलब जो भी इन्फैचुएशन होगा, तो वहां पर आ जाएगा विद। चलो आगे, he is despaired his success in the examination. देखो डेस्पियर्ड का मतलब होता है कि यार होपलेस हो जाना, के बाद आता है ऑफ, यानी he is despaired of, he is despaired of, तो बार बार बोलना है, एक दो बार याद हो जाएगा। He is despaired of his success in the examination. आगे देखो, he is intend visiting America next year, यानी उसका अगली साल अमेरिका जाने विजिट करने का क्या है, इरादा है। तो he is intend, तो ये सबको पता होगा, ही इज इंटेंड ऑन होता है, क्या होता है, इंटेंड ऑन होता है, राइट ना। तो intend on his father died, ये मैंने आपको वीडियो बताई थी और उसमें समझाया भी था कि जब भी कभी कोई व्यक्ति किसी बीमारी से खत्म हो जाता है, कोई सी भी बीमारी हो, तो उसमें क्या होता है, डाइड ऑफ होता है। क्या होता है, died of cancer, his father died of cancer, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद है कि he is not popular the students, यानी कि वो अपने स्टूडेंट के बीच में पॉपुलर नहीं है। तो यहाँ पर देखो आ, बहुत सारे स्टूडेंट हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट के लिए क्या आता है, अमंग आता है। He is not popular among the students, ठीक है, ये आप याद कर लेना। She has great love her children, वो अपने बच्चों के लिए बहुत ज्यादा प्यार रखती है। तो सोचो इसमें क्या आ सकता है, थोड़ा माइंड लगाओ, यानी बच्चों के लिए प्यार होता है, किसी के लिए, राइट ना, बात आ रहा है समझ में, माँ का बच्चों के लिए होता है, राइट ना, तो ये पापा का मम्मी के लिए होता है। तो मतलब क्या होता है कि किसी के लिए प्यार होता है, के लिए मतलब हो जाएगा कि फॉर यहाँ पर एग्जैक्ट आंसर यानी हो जाएगा, ठीक है। चलिए मूव करते हैं आगे। He was prevented going to college. सोचो यहाँ पर क्या आ सकता है। ही देखो प्रीवेंट है ना, अब प्रीवेंट जो है, अब इसमें आता है प्रीवेंट फ्रॉम, ये आपको याद रखना है कि प्रीवेंट का, प्रीवेंट के बाद क्या आ जाएगा कि प्रीवेंट क्या आ जाएगा, फ्रॉम, प्रीवेंट फ्रॉम, कहीं से मतलब इनकार कर देना। He was prevented from going to college, उसे कॉलेज जाने से क्या कर दिया, एकदम मन, मना कर दिया, प्रीवेंट कर दिया, इनकार कर दिया। आगे देखो listen what your teacher says, सुनो जो तुम्हारे टीचर कहते हैं, तो ये तो पता होगा लिसन टू आता है, बार बार हम रोजाना यूज करते हैं इसलिए। आगे देखो please beware of the dog, ये तो नॉर्मल है, सबको पता होगा। बिवेयर ऑफ मतलब क्या होता है कि डॉग यानी कुत्तों से क्या होना चाहिए, सावधान होना चाहिए, तो बिवेयर ऑफ इसमें आज सही जो Preposition हो जाएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि this is a collection Shakespeare's poem, तो कभी भी ए और एफ ऑफ का चक्कर होता है तो इसलिए क्या क्या आ जाएगा यहाँ पर, ऑफ आ जाएगा, राइट ना। This book is a collection of Shakespeare's poem. They have quarrelled a piece of land, यानी कि वो एक लैंड के टुकड़े के ऊपर क्या किया उन्होंने, क्वारल किया, तो यहाँ हो जाएगा over, over a piece of land, quarrel के बाद क्या आएगा, ओवर आएगा, ठीक है। चलो आगे वाला है कि she wants to get rid of the brown fox, तो याद रखना कि ये बहुत अच्छा Preposition है, एक राइट ना, फ्रेजल वर्ब है कि get rid of, get rid of का मतलब होता है छुटकारा पाना किसी से, तो she wants to get rid of the brown fox, तो यहाँ हो जाएगा ऑफ हो जाएगा, गेट रिड ऑफ, जैसे फॉन्ड ऑफ था शौकीन होना, ऐसे ही गेट रिड ऑफ होता है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कि I was invited tea by his mother, यानी कि मुझे इनवाइट किया गया था किसके लिए, टी के लिए, उसकी मम्मी के द्वारा। तो यहाँ पर हम बात करते हैं कि इनवाइट और यहाँ पर है टू, तो ये, ये हो जाएगा, सॉरी ये हो जाएगा इनवाइटेड टू, तो ये हो जाएगा I was invited to tea by his mother, यानी उसकी मम्मी के द्वारा मुझको चाय पर बुलाया गया था। तो यहाँ क्या हो जाएगा बेटा, टू हो जाएगा। तो I hope दोस्तों ये सारे कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गए होंगे। ये फिक्स वाली Preposition मैंने आपको बताई, और अगर ये मेहनत आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर दें और अपने दोस्तों में शेयर करें जो उनकी Airforce का एग्जाम आने वाला है, आर नेवी के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, या फिर जिनके भी इंग्लिश सेक्शन जहाँ भी एग्जाम में पूछा जाता है, उन सब के लिए बहुत यूजफुल है। इसके बाद मैं फटाफट से एक टेस्ट और लेके आने वाला हूँ, और भी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। देखो हाँ, प्रोवर्ब का टॉपिक बहुत ज़रूरी है, प्रोवर्ब से एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। जैसा कि आपने देखा है कि ना, एयरमैन की जो साइट पर आप जाएंगे तो वहाँ पर जो पेपर दे रखा है इंग्लिश का, उसमें प्रोवर्ब पूछा गया है। तो प्रोवर्ब के लिए कौन-कौन से हैं, मैं आपको 20 से 25 प्रोवर्ब का नेक्स्ट टेस्ट लेके आने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लो, ताकि जैसे ही मेरा वीडियो आए तुरंत उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दिया करें कि आपने कितना मार्क इसमें गेन किया है और कितना आपने लॉस किया है, ठीक है। बाकी आगे आने वाली वीडियो में प्रोवर्ब का भी क्लियर करा दूंगा। उसके बाद एक नई वीडियो आएगी। आज आपके लिए मैंने स्पेशली छुट्टी ले रखी है, तो आज दो तीन वीडियो जितना मेरे पास डाटा है, अपना डाटा मैं खुद यूज नहीं कर रहा हूँ, आज आपके लिए शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। आपसे नौकरी पर लग जाइए, फिर आपसे मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।